बहुत सारे पेरेंट्स के अक्सर मेरे पास ये क्वेरीज आती रहती हैं, बहुत सारे पेरेंट्स मुझसे ये पूछते रहते हैं कि मैम ये बताइए कि sainik school जो है, sainik school में टोटल सीट्स कितनी हैं, गर्ल्स के लिए सीट कितनी है, बॉयज के लिए सीट कितनी है, इस स्कूल में कितनी सीट है, उस स्कूल में कितनी सीट्स हैं। तो आज ना मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए पेरेंट्स एक डेटा लेकर आई हूँ। वो डेटा ऐसा है कि हम टोटल सीट्स का यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, मैं आपको एक ओवरव्यू दूंगी। बाकी हर स्कूल में अलग अलग सीट है, गर्ल्स के लिए भी बॉयज के लिए भी। किसी स्कूल में सीट्स का जो परसेंटेज है वो 70 सीट है, किसी स्कूल में 80 सीट है, किसी में 100 सीट है, किसी में 120 सीट है। तो इस तरह से किसी में 90 सीट्स हैं। तो ये हमें स्कूल टू स्कूल जाके देखना पड़ेगा, उनकी ऑथेंटिक वेबसाइट पर जाकर देखना पड़ेगा कि किस स्कूल में कितनी सीट है। अब हम यहाँ पर एक ओवरव्यू के साथ में समझ लेते हैं, कंक्लूजन के साथ में समझ लेते हैं कि टोटल सीट्स कितनी है। तो देखिए, अभी जो मैं आपको ये रिकॉर्ड बताने वाली हूँ, ये जो सीट्स बता रही हूँ, ये जो पुराने हमारे 33 sainik school है ना, 33 पुराने वाले sainik school, ये उनका रिकॉर्ड है। नए वाले sainik school का रिकॉर्ड नहीं है। नए वाले sainik school से रिलेटेड वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी, उसमें आपको बताऊंगी। तो अभी जो मैंने सीट्स का परसेंटेज जो निकाला है, जो टोटल सीट्स हैं वो है हमारी 2960। ठीक है, 2960 सीट है टोटल। अब इसमें हम ये देखते हैं कि गर्ल्स के लिए सीट कितनी है और बॉयज के लिए सीट कितनी है। तो गर्ल्स के लिए जो सीट है वो है हमारी 340। 340 जो सीट है ये गर्ल्स के लिए है। अब 2960 में से 340 कम कर देंगे हम तो हमारे पास टोटल जो सीट्स आ जाती हैं बॉयज के लिए वो है 2620। 2620 सीट्स बॉयज के लिए है। ठीक है, अब जैसा मैंने पहले बताया आपको, आपको ये देखना पड़ेगा किस स्कूल में कितनी है। आपकी जो प्रायोरिटी है, प्रायोरिटी के बिहाफ पर आप देखेंगे कि किस स्कूल में कितनी सीट्स हैं गर्ल्स के लिए, बॉयज के लिए। ठीक, लेकिन फिर भी मैं एक यहां पर आपको ओवरव्यू दे देती हूं कि जो गर्ल्स हैं, गर्ल्स के लिए 5 sainik school ऐसे हैं, पांच sainik school ऐसे हैं जहां गर्ल्स के लिए 12 सीट्स हैं। ठीक है, बाकी के 28 जो स्कूल बचते हैं उनमें गर्ल्स के लिए सिर्फ 10 सीट हैं। तो 5 sainik school में तो 12 सीट्स हो गई। ठीक है, बाकी के जो स्कूल बचते हैं 28, उनमें 10-10 सीट हो गई। गर्ल्स का परसेंटेज बहुत कम है sainik school में, I know, और गवर्नमेंट इस पर काम भी कर रही है। जैसे अभी वृंदावन में एक sainik school स्टार्ट होने वाला है, वो सिर्फ गर्ल्स के लिए ही होगा। तो गर्ल्स आप लोग यहाँ देख लो बच्चा, आप लोगों का जो परसेंटेज है ना सीट्स का, वो बहुत कम है। तो सिंपल सी बात है, आप लोगों का कंपटीशन भी टफ होगा क्योंकि सीट्स यहाँ बहुत कम है। बॉयज का कंपटीशन भी बहुत टफ है क्योंकि लड़के ज्यादा देते हैं sainik school में जाने के लिए, जो एंट्रेंस एग्जाम है तो वो ज्यादा एंट्रेंस एग्जाम में बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक, अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर गर्ल्स एक और समझ लें बच्चों, आप लोगों के लिए जैसे नाइन्थ क्लास में भी बच्चे एंट्रेंस एग्जाम देते हैं, सिक्स क्लास में भी देखते हैं, पर लड़कियों के लिए बहुत सारे sainik school ऐसे हैं जहां नाइन्थ क्लास में एडमिशन ही नहीं है। तो अगर आप एंट्रेंस एग्जाम दे रही हो, आप लोग तैयारी कर रही हो, तो आप लोगों को सिक्स क्लास में ही जी तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी अगर सिक्स क्लास में एडमिशन लेना है। It means अभी आप या तो फोर्थ में होगे या फिफ्थ क्लास में होगी, तो आपको अभी ये जो टाइम पीरियड है ना फिफ्थ का फोर्थ का, इस टाइम पीरियड में ही बहुत अच्छे से तैयारी करनी होगी, तब जाके आप सिक्स क्लास में एडमिशन ले पाओगे। और आप लोगों को पता है बच्चा कि सीट्स जो हैं वो बहुत कम है, है ना। तो बहुत अच्छे से तैयारी करो। सारी गर्ल्स को, सारी बच्चियों को मैं यही बोलना चाहती हूँ। बाकी गवर्नमेंट के बहुत सारे नए नए स्कूल्स, sainik school ओपन हो रहे हैं, गवर्नमेंट इस पर काम कर रही है। वृंदावन में एक नया sainik school स्टार्ट होने वाला है, वो गर्ल्स के लिए ही होगा। और जैसा कि मैंने अभी पहले भी आपको बताया, नाइन्थ क्लास में गर्ल्स के लिए एडमिशन नहीं होते हैं, कुछ स्कूल्स ही देते हैं एडमिशन, बाकी सारे sainik school admission दें नाइन्थ क्लास में गर्ल्स को, ऐसा नहीं है। तो जो कुछ स्कूल देते हैं ना, पता है उनमें सीट्स कितनी होती हैं? उनमें सीट्स होती हैं आपके लिए 42, ओनली 42। नाइन्थ में जो बच्चियां जाती हैं, आप समझ रहे हो, ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जाम होता है sainik school में एडमिशन के लिए, उसमें नाइन्थ क्लास में आप लोगों के लिए सिर्फ 42 सीट्स होती हैं। समझ में आ रहा है? तो कंपटीशन तो टफ है, इसलिए बच्चियों आप लोगों को मैं यूनिफॉर्म में देखना चाहती हूँ। आप लोग जब बड़े होकर यूनिफॉर्म पहनेंगे तो मतलब मेरे लिए तो बहुत प्राउड वाला मोमेंट होगा। तो ये तो एक, एक यहाँ पर एक परसेंटेज था जो मैंने बता दिया, एक रेशियो था बॉयज के लिए कितना सीट्स रिजर्व रहती हैं, गर्ल्स के लिए कितनी सीट्स रिजर्व रहती हैं। I hope आपको आइडिया मिल गया होगा। एंड uh, जो भी पेरेंट्स uh, जो भी अपना स्कूल सेलेक्ट कर रहे हैं तो उनको उस स्कूल की वेबसाइट पे जाके एक बार चेक करना होगा। आप लोग देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि गर्ल्स का क्या है, दस सीट्स हैं यहाँ लड़कियों के लिए या बारह सीट हैं, क्योंकि पांच स्कूल ऐसे हैं जिनमें बारह सीट्स हैं, तो वो आपको जाकर वहां पर चेक करना होगा। तो वो उस तरह से आपको पूरी इंफॉर्मेशन वहां से मिल जाएगी ऑथेंटिक साइट से। तो मुझे लगता है होप सो आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। तो इसी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ SD Campus के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।